दोस्तों, मैंने आपको पिछले वीडियो में bank of baroda के wearable device यानी कि smart watch order करने के लिए बताया हुआ था। इसके अलावा smart watch अनबॉक्स करके भी आपको दिखाया था। आज की इस वीडियो में आपको हम bank of baroda के wearable device यानी कि smart watch के माध्यम से payment करने के लिए कंप्लीट प्रोसेस बताने वाले हैं। आप लोग वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, लाइक करना मत भूलिएगा। दोस्तों, bank of baroda के wearable device यानी कि smart watch के माध्यम से payment करने के लिए सबसे पहले आपको bank of baroda के मोबाइल बैंकिंग ऐप में लॉगिन करना होगा। चलिए हम लॉगिन कर लेते हैं। अब हम यहाँ पर bank of baroda के मोबाइल बैंकिंग ऐप में लॉगिन हो चुके हैं। लॉगिन करने के बाद यहाँ पर देखिए ऊपर में ही लिखा है wearable device, आप इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद गेट स्टार्टेड पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपका smart watch शो करेगा, साथ ही आपका कार्ड नंबर शो करता है, साथ ही यहाँ पे अकाउंट नंबर शो करता है। आप यहाँ पर smart watch पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए लिखा है सेट पिन, मैनेज डिवाइस और ब्लॉक डिवाइस। तो आपको यहाँ पर सबसे पहले पिन सेट करना होगा, तो आप यहाँ पर सेट पिन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर गेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे। अब आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा, आप यहाँ पर ओटीपी को फिलअप करेंगे। यहाँ ओटीपी फिलअप करने के बाद वेरीफाई पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए पिन सेट करने के लिए आ गया है। तो जो भी आप wearable device यानी कि smart watch का पिन रखना चाहते हैं, यहाँ पर चार अक्षर का पिन बना लेंगे। चलिए हम चार अक्षर का पिन सेट कर लेते हैं। आपने यहाँ पर जो भी पिन बनाया है, नीचे भी आपको same to same pin type कर लेना है। इसके बाद आप सबमिट पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए आ गया है इंटर ट्रांजैक्शन पिन यानी कि टी पिन। तो जो भी आपका ट्रांजैक्शन पिन है आप यहाँ पर टाइप कर लीजिए। अब यहाँ पर देखिए आ गया है wearable device pin has been set successfully. आपने जो यहाँ पर पिन सेट किया है, आप इसी पिन के माध्यम से wearable device के साथ कार्ड मिला है, आप उस कार्ड के माध्यम से ऑनलाइन ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। चलिए डन पे क्लिक कर लेते हैं। चलिए इसके बाद आपको यहाँ पर फिर से smart watch पर क्लिक कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर देखिए लिखा है मैनेज डिवाइस, आप इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए आपको सारा कुछ ऑफ किया हुआ रहता है, तो आपको इसे ऑन करना होगा। इसके लिए यहाँ पर देखिए लिखा है contactless, आप इसे ऑन कर लीजिए। इसके बाद यहाँ पर है डोमेस्टिक, तो आपको यहाँ पर इसको भी ऑन कर लेना है। और यहाँ पर ई कॉमर्स है, आपको इसको भी ऑन कर देना है। इसके बाद यहाँ पर देखिए लिखा है सेट लिमिट, तो आप यहाँ से इसका लिमिट सेट कर सकते हैं। जो आप smart watch के माध्यम से payment करना चाहते हैं, कितना payment करना चाहते हैं, आप यहाँ से अपने मन मुताबिक से लिमिट सेट कर सकते हैं। चलिए इसका हम मैक्सिमम लिमिट एक लाख रुपए रखते हैं। इसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। अब जो भी आपका ट्रांजैक्शन पिन है यानी कि टी पिन है, आप यहाँ पर टाइप करेंगे। अब यहाँ पर देखिए आ गया सेटिंग अपडेटेड। चलिए डन पे क्लिक कर लेते हैं। चलिए इसके बाद हम फिर से smart watch पर क्लिक करते हैं। इसके बाद यहाँ पर तीसरा ऑप्शन दिया है ब्लॉक डिवाइस। यदि आपका smart watch कहीं खो जाता है या फिर चोरी हो जाता है तो आप यहाँ पर ब्लॉक डिवाइस पर क्लिक करके smart watch को ब्लॉक कर सकते हैं। इसके अलावा आपको जो smart watch के साथ कार्ड मिला है, आप इस कार्ड के माध्यम से ई कॉमर्स ट्रांजैक्शन और पीओएस ट्रांजैक्शन मैक्सिमम एक लाख रुपए तक कर सकते हैं। इसके अलावा आप इस smart watch के माध्यम से contactless ट्रांजैक्शन पाँच हज़ार रुपये कर सकते हैं। साथ ही एक दिन में मैक्सिमम पाँच बार ही contactless ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। अब यहाँ पर सेटिंग हो चुका है। चलिए अब आपको हम smart watch के माध्यम से contactless payment करके दिखाते हैं। दोस्तों, आप लोग दुकान पर, इसके अलावा पेट्रोल पंप पर इस तरह का पीओएस मशीन यानी कि कार्ड स्वाइप मशीन देखे होंगे। आप इस smart watch के माध्यम से payment कर सकते हैं। payment करने के लिए आप यहाँ पर इंटर बटन को दबाएंगे। इसके बाद यहाँ पर देखिए एक नंबर में लिखा है सेल, तो आप यहाँ पर एक दबाएंगे। अब यहाँ पर आप अमाउंट दबाएंगे, आपको कितना रुपए payment करना है। जैसे कि मान लीजिए हमें यहाँ पर पचास रुपये payment करना है, तो हम यहाँ पर पचास टाइप कर लेते हैं। इसके बाद जीरो जीरो कर देते हैं। अब यहाँ पर देखिए पचास हमने टाइप कर लिया है। इसके बाद आप अपना smart watch इसके नज़दीक ले जाएंगे और इंटर बटन को दबाएंगे। अब यहाँ पर देखिए कनेक्टिंग हो रहा है। चलिए अब यहाँ पर देखिए प्रिंट करने के लिए आ गया है, तो आप यहाँ पर इंटर बटन को दबाएंगे। इसके बाद आप फिर से इंटर बटन को दबाएंगे। अब देख सकते हैं यह प्रिंट स्लिप मेरे पास आ चुका है और smart watch के माध्यम से payment हो चुका है। और यहाँ पर देखिए हमने जो पचास रुपये payment किया है वह payment हो चुका है। तो इस तरीक़ा से आप लोग smart watch के माध्यम से कहीं भी contactless payment कर सकते हैं। और यहाँ पर हमने जो smart watch के माध्यम से payment किया है, चलिए आपको हम ट्रांजैक्शन डिटेल में दिखा देते हैं। हम यहाँ पर व्यू ऑल अकाउंट्स पर क्लिक करते हैं। इसके बाद मिनी स्टेटमेंट पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर देखिए हमने जो अभी smart watch के माध्यम से पचास रुपये payment किया है, यहाँ पर देख सकते हैं वह शो कर रहा है। तो दोस्तों इस तरीका से आप लोग smart watch के माध्यम से कहीं भी contactless payment कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आपको smart watch के साथ इस तरह का कार्ड दिया जाता है। कार्ड के ऊपर में ही देखिए कार्ड नंबर, कार्ड का एक्सपायरी मंथ और ईयर, साथ ही सीवीवी नंबर लिखा हुआ है। और मैंने जो आपको कार्ड का पिन बनाने के लिए बताया था, तो आप कार्ड डिटेल फिलअप करके ऑनलाइन ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए कार्ड के पीछे में लिखा हुआ है not valid for payments over any physical POS machine, यानी कि card swipe machine, cash withdrawal and other usage over ATM. तो आप इस कार्ड के माध्यम से पीओएस मशीन पर payment नहीं कर सकते हैं, ना ही इस कार्ड के माध्यम से कैश निकाल सकते हैं और ना ही कोई भी एटीएम में यूज कर सकते हैं। नीचे में देख सकते हैं लिखा है to be used only for online e commerce transaction, यानी कि सिर्फ आप इस कार्ड के माध्यम से ऑनलाइन ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। मैंने आपको डिटेल में बता दिया है। उम्मीद है कि दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। लाइक करना मत भूलिएगा। साथ ही आपके मन में कोई भी सवाल लगता है तो comment करना मत भूलिए। फिर मिलते अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।